क्या आपने अखरोट वाले आलू दम कभी खाए हैं? नहीं? तो चलिए आज बनाते हैं हम अखरोट वाले आलू दम। ये मेरी दादी माँ के तरीके हैं फ्रेंड्स बनाने के, जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही लाजवाब बनते हैं। इस तरह से अगर आप आलू दम बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी कि बस उंगलियां चाटते रह जाएंगे जब आप इसे खाएंगे। तो चलिए हम बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा मीडियम साइज़ का बॉयल किया हुआ आलू और इसे हमने देखिए छील करके चम्मच की मदद से हम इसे इस तरह से पिक कर लेंगे ताकि मसाले जो हैं वो अंदर तक जाएं। इसी तरह से आप सारे आलूओं को पिक कर लीजिएगा। इसके बाद हम लेंगे कुछ और मसाले। तो ये मैंने लिया है टमाटर और इसे हमने रफली चॉप कर लिया है। एक प्याज को भी हमने रफली चॉप कर लिया है और ये सबसे ख़ास इंग्रेडिएंट्स हमने लिया है अखरोट। अखरोट को मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया है और ये पाँच से छः अखरोट हैं फ्रेंड्स। और इसे भी हम मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल करके इन सभी चीज़ों को मिलाकर हम इसका एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप इस तरह से अखरोट वाले आलू दम बनाएं। और ये हमने एक इंच अदरक को रफली चॉप करके इसे भी हमने मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल लिया है। इधर हमने गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें तेल डाल दिया है एक बड़े चम्मच। और तेल हमारा गर्म हो चुका है। हम इसमें आलूओं को डाल देंगे जो हमने पिक करके रखे थे और इसे हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। मीडियम साइज़ के आप आलू ज़रूर से लीजिएगा फ्रेंड्स, देखने में भी खूबसूरत लगते हैं और खाने में भी काफ़ी आसान हो जाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारे आलूओं का कलर अच्छी तरह से चेंज हो चुका है और अब ये फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। सारे आलूओं को हम निकाल लेंगे। इसके बाद हम सेम ही कढ़ाई में आगे का प्रोसेस करेंगे। तो चलिए हम आलूओं को निकाल लेते हैं। आलू दम बनाने की ये बिल्कुल नई रेसिपी है फ्रेंड्स, जो मैंने आपके साथ शेयर की है। आप इस तरह से आलू दम बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बिल्कुल मलाईदार। सेम कढ़ाई में हम डाल लेंगे जीरा। तो ये मैंने आधी छोटी चम्मच जीरा डाला है और आधी छोटी चम्मच हमने इसमें डाल दिया है लहसुन का पेस्ट और इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। लहसुन का जो पेस्ट है इसे हल्का लाल कर देंगे। इसके बाद ही हम इसमें बाकी मसाले डालेंगे। तो जो हमने पेस्ट तैयार करके रखे थे अखरोट वाले, उसे भी हम इसमें डाल करके अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मसालों के पाउडर। तो ये मैंने डाला हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच। आधी छोटी चम्मच हम डालेंगे फ्रेंड्स इसमें लाल मिर्च पाउडर, ये आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और काली मिर्च और जीरे का पाउडर हमने डाला आधी छोटी चम्मच। और साथ ही हम डालेंगे गरम मसाले का पाउडर आधी छोटी चम्मच। और अब हम इसे भी चला लेते हैं। मसालों को आपको बहुत अच्छी तरह से भुनना है, तभी हमारी सब्जियों का टेस्ट बहुत ही टेस्टी आता है। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं क्योंकि हमने इसमें अखरोट का इस्तेमाल किया है। आधी छोटी चम्मच हमने धनिया का पाउडर डाला है, इसे भी आप मिला लें। अखरोट हमारे दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बच्चे इस तरह से तो खाना पसंद करते नहीं हैं। आप इस तरह से इसे सब्जियों में डालकर अखरोट खिलाएं, बहुत ही हेल्दी होती है। आधी चम्मच हमने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च, इससे हमारी सब्जियों का कलर बहुत ही अच्छा आता है। और ये देख सकते हैं आप, अब मसाले जो हैं वो तेल रिलीज़ करने लगे हैं।
इसका मतलब ये हुआ कि हमारे मसाले अच्छी तरह से भुना चुके हैं और हमारे किचन में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है, बिल्कुल डिफरेंट टाइप की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम आलूओं को इसके अंदर डाल देंगे और मसालों के अंदर आलू अच्छी तरह से देखिए आप कोट हो चुके हैं, बिल्कुल एक एक आलू और बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे पानी और फिर से इसे हम चला लेंगे। आपको जितना ज़्यादा दम आलू की थिकनेस रखनी है आप उस हिसाब से थिकनेस रख लीजिएगा। मुझे नमक भी थोड़ी सी फीके लग रहे थे तो मैंने थोड़े से नमक भी डाल लिए हैं। और ये देख सकते हैं आप हमारे दम आलू का जो टेक्सचर आया है वो कितना ज़्यादा क्रीमी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस स्टेज पे हम थोड़े से इसमें डाल देंगे धनिया की पत्ती ताकि खुशबू और भी ज़्यादा बढ़ जाए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। हल्का सा हम इसे चला लेंगे और अब हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देंगे और ढक्कन लगाकर हम इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि हमारी दम आलू अच्छी तरह से तेल रिलीज़ कर दे और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है। ये देख सकते हैं आप, दो मिनट हमने इसे पकाया है और काफ़ी खूबसूरत हो गई है देखने में और खाने में बिल्कुल लाजवाब है। आप इस तरह से dum aloo बनाएं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताएं कि आपने इस तरह से अखरोट वाली दम आलू बनाई है और आपसे कैसी बनी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और जो लोग चैनल पर नए आए हैं वो भी सब्सक्राइब कर दिया करें फ्रेंड्स, इससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलती है आगे वीडियो बनाने की। तो हम इसे सर्व कर रहे हैं। आप इसे किस चीज़ से खाना पसंद करते हैं, रोटी, पराठा, पूड़ी या फिर पुलाव के साथ? हमारे यहाँ इसे पूड़ी के साथ ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो ये देख सकते हैं आप, बहुत ही खूबसूरत सी हमारी दम आलू बनकर हो चुकी है तैयार। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। तो आप इंजॉय करें दम आलू, मैं भी इंजॉय कर रही हूँ। Take care friends.